अपना दाइरा और ज्यादा बढ़ाएं साथ्यों दिनों एक और अच्छी चीज हमने देखी है कि मेडिकल फेटरिनीटी के लोग योग के बारे में जागुरुत्ता फैलाने के लिए बहुत आगे आए हैं योग को प्रचारित प्रसारित करने के लिए जो काम आज हज़ी के बाद पिछली श्रतादी में किया जाने चाहिए था वो अब हो रहा है इस कोरोना के काल में योग प्रानायम का लोगों के स्वास्थ पर किस तरह सकारात्वक प्रभाव पड़ रहा है पोस्ट कोविड कॉम्प्लिकेशन से निपटने में योग किस तरह मदद कर रहा है इसके लिए आधुनिक मेडिकल साइंस से जुड़े कई समस्तानों द्वारा evidence-based studies कराई जा रही है इस पर आप में से कई लोग काफी समय दे रहे हैं साथियों आप लोग मेडिकल साइंस को जानते हैं expert हैं, specialist हैं और एक भारतिय को योग को समझना भी स्वाभाई ग्रूप से आसान होता है जब आप लोग योग पर study करते हैं तो पूरी दुनिया इसे बहुत seriously लेती है क्या I.I.M.A. इसे mission mode में आगे बढ़ा सकती है योग पर evidence-based studies को scientific तरीके से आगे ले जा सकती है एक प्रयास ये भी हो सकता है कि योग पर studies को international journals में publish किया जाए उसे प्रचारित किया जाए मुझे विश्वास है कि ये studies दुनिया भर में doctors को, अपने patients को योग के बारे में और जागरूत करने के लिए भी प्रोशाइद करेगी साथियों, जब भी hard work, talent और skill की बात आती है तो इन में आपका कोई मुकाबला नहीं है मैं आपसे यह भी अनुरोद करना चाहता हूँ कि आप पूरे attention के साथ ही अपने अनुभवों का documentation भी करते रहें patient के साथ आपके experiences का documentation documentation बहुत ही अहम है साथ ही मरीज के symptoms, treatment plan और उनके response का भी detail documentation होना चाहिए यह एक research study के रूप में भी हो सकता है जिसमें विविन प्रकार की दमावों और treatments के असर को note किया गया हो जितनी बड़ी संख्या में आप मरीजों की सेवा और देखभाल कर रहे हैं उसके हिसाब से आप पहले से ही दुनिया में सबसे आगे हैं यह समय यह भी सुनिशित करने का है कि आपके काम का आपकी scientific studies का दुनिया संग्यान ले और आने वाली PD को उसका लाब भी मिले इससे दुनिया को जहां medical से जुड़े कई जटिल सवालों को समझने में आसानी होगी वही उसके समाधान की दिशा भी मिलेगी COVID की यह महमारी इसके लिए एक अच्छा starting point हो सकता है vaccine किस प्रकार से हमारी मदद कर रही है किस प्रकार से early diagnosis का लाब मिल रहा है और एक particular treatment किस प्रकार से हमारी सहायता कर रहा है क्या हम इसको लेकर ज़्यादा से ज़्यादा studies कर सकते हैं पिछली शताबदी में जब महमारी आई थी आज उसका documentation बहुत उपलब्द नहीं है आज हमारे पास technology भी है और हम अगर COVID से कैसे मुकामला किया गया है इसके practical अनुभवों का documentation करते हैं तो वो भविश में पूरी मानवता के लिए बहयत मददगार साबित होगा आपका यह अनुभव देश के medical research को एक नई गती भी देगा अंत में मैं यही कहूंगा कि आपकी सेवा आपका स्रम सर्वे भवन्तु सुगे नह के हमारे संकल्ब को अवश्य सिद्ध करेगा हमारा देश कुरोना से भी जीतेगा और विकास के नए आयाम भी हासिल करेगा इनी शुब कामनाओं के साथ आपको बहुत बहुत धन्यवाद अपका स्रम स्राइब आयाम भी हासिते हैं